Hello, good afternoon. I am Ritu Ratwal and you are with Let's Crack NEET UG। और हम लोग शुरू कर रहे हैं अपनी ब्रांड न्यू क्लास। पूरे चैप्टर का रिवीजन करूंगी मैं आप लोगों के साथ, biotechnology की एप्लीकेशंस। पहला चैप्टर biotechnology के प्रिंसिपल्स क्या होते हैं, हम क्या करते हैं biotechnology के अंदर, ये हम पढ़ चुके हैं। आज हम उसका फ़ायदा क्या उठाते हैं, what use does biotechnology have in our daily lives. ठीक है, इंडस्ट्रियल यूज़ क्या है, हमारी लाइव्स में उसका यूज़ क्या है। Hello everyone, can you see me, can you hear me, can I start? Hello everyone, good afternoon everyone, good afternoon. चलिए जी शुरू करते हैं। आवाज़ सुन रही है आपको? आवाज़ सुन रही है आपको? दिख रही हूँ मैं? आवाज़ लो है? आवाज़ क्यों लो है भैया? अभी सही है? अभी सही है? Hello everyone, good afternoon, good afternoon, good afternoon. चलिए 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 शुरू करते हैं, शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। जल्दी से इस लिंक को शेयर कर देंगे अपने फ्रेंड सर्कल में और जल्दी से वीडियो को लाइक कर देंगे और हम स्टार्ट करते हैं अभी के अभी। चलिए, आप जैसा कि आप लोगों को पता है, अगर आप biology में कुछ करने के इच्छुक हैं, अपना करियर बनाना चाहते हैं, या आप देखो biology एक ऐसी चीज़ है जो डॉक्टर बनने में तो आपको हेल्प करती ही है, neet क्रैक करने में तो हेल्प आपको करती है, और भी आप बहुत सारे ऑप्शंस biology के साथ एक्सप्लोर कर सकते हैं और आप जनरल में अपनी biology इंप्रूव कर सकते हैं। बहुत सारे गवर्नमेंट टेस्ट्स होते हैं जिनमें biology बहुत इंपॉर्टेंट होती है। यदि आप अपनी biology को इम्प्रूव करना चाहते हैं किसी भी रीज़न से, और ख़ासकर यदि आप neet क्रैक करना चाहते हैं, neet वाले बच्चों के लिए स्पेशली, तो आप मेरी गाइडेंस में पूरा साल पूरा सिलेबस पढ़ सकते हैं +1 और +2 का अनअकैडमी प्लस पर। अनअकैडमी प्लस पर मेरी ही तरह 50 से ज़्यादा एक्सपर्ट्स आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री, biology की कोचिंग दे रहे हैं। साथ में जैसे मेरी क्लास होती है, हर 3 क्लास के बाद मेरा एक डाउट सेशन होता है, तो उसमें मैं आपके सारे डाउट्स लेती हूँ। जितने भी डाउट्स आप मुझे भेजते हैं फोटो खींच के कि मैम ये क्वेश्चन नहीं समझ में आ रहा, ये लाइन नहीं समझ में आ रही एनसीईआरटी की, सारा डाउट क्लैरिफिकेशन वहाँ पे होता है। हर रोज़ जब क्लास होती है, क्लास के बाद भी मैं आपके डाउट्स लेती हूँ, क्लास के बीच में भी मैं आपके डाउट्स कवर करती हूँ। सो तैयारी में जो स्टेप्स ऑफ प्रिपरेशन होते हैं, कोई कॉन्सेप्ट समझना, चलो कॉन्सेप्ट तो तुम यूट्यूब पे भी समझते हो, लेकिन क्या तुम्हारे डाउट्स क्लैरिफाई होते हैं? क्या तुम जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस करते हो वो क्लैरिफाई कर पाते हो? नहीं कर पाते, है ना। तो उसके लिए अनअकैडमी प्लस का प्लेटफॉर्म है। साथ में ही बहुत ही ऑल इंडिया लेवल की बढ़िया टेस्ट सीरीज़ हम लोग चलाते हैं ताकि आप अपने आप को इवैल्यूएट कर सकें कि दूसरे बच्चों के कंपैरिजन में आप कहाँ पे स्टैंड करते हैं। ठीक है, एक बिहार में बैठा हुआ बच्चा या यूपी में बैठा हुआ बच्चा या दिल्ली में बैठा हुआ बच्चा आपके कंपैरिजन में कैसा कर रहा है। तो हमारी ऑल इंडिया टेस्ट सीरीज़ चलती है हर संडे को, जहाँ पे आप टेस्ट देंगे, 720 मार्क्स का टेस्ट होता है और आप अपने आप को इवैल्यूएट कर पाते हैं दूसरे बच्चों के कंपैरिजन में। उसके साथ मैं आपको हर हफ्ते क्विज़ देती हूँ। क्विज़ में मैं वो क्वेश्चंस डालती हूँ जो कि मैंने अभी आपको पढ़ाया होता है, जो चैप्टर, और फिर 15 दिन बाद एक मेगा क्विज़ भी होता है। ये सब कुछ best teachers, best test series, best content, ये सब कुछ आपको मिलता है अनअकैडमी प्लस के प्लेटफॉर्म पे। अनअकैडमी प्लस को ज्वाइन करने का तरीका क्या है? आप जाएंगे प्ले स्टोर पर, अनअकैडमी लर्निंग ऐप को डाउनलोड करेंगे, गेट सब्सक्रिप्शन पर क्लिक करेंगे, neet एंड एम्स कैटेगरी पे जाएंगे, क्लिक करेंगे और फिर ये चूज़ करेंगे 12 मंथ्स या 24 मंथ्स को चूज़ करेंगे। देखिए एक और गिफ्ट है, बेस्ट टीचर्स, बेस्ट ये तो सब कुछ तो है ही है हमारे पास, साथ में ही हम आपको बहुत बड़ा डिस्काउंट देते हैं आपकी फ़ीस में। ये मेरा गिफ्ट है आपके लिए। जैसे ही आप ये कोड डालेंगे रितु RITU, वैसे ही आपकी फ़ीस 30,000 से 27,000 और 36,000 से 32,000 हो जाएगी, 10% ऑफ हो जाएगी। 2 साल का तो आपको इतना सस्ता पड़ जाएगा, 40 रुपये प्रतिदिन का कोर्स पड़ जाएगा। 40 रुपये तो बेटा आपके ट्यूशन से आने जाने में लग जाते हैं, ठीक है। सो ये बेस्ट कोर्सेज अवेलेबल हैं। मेरा क्रैश कोर्स भी चल रहा है 2020 वाले बच्चों के लिए। सो 2020 के जो बच्चे हैं और क्रैश कोर्स नहीं लगा रहे, बेटा आप लोग बहुत बड़ी गलती कर रहे हो। पूरा biology उसमें हर चैप्टर दो दो दिन में, दो दो दिन में रिवाइज हो रहा है। और +1 +2 ड्रॉपर्स के लिए मेरा नया बैच आने वाला है 1-2 दिन के अंदर। सो आप अपना सब्सक्रिप्शन जल्दी से जल्दी ले सकते हैं। चलिए चैप्टर शुरू करते हैं। पिछले चैप्टर में तुमने क्या पढ़ा था? biotechnology की जो हमने प्रिंसिपल्स पढ़े थे उसमें मैंने तुम्हें क्या पढ़ाया था, थोड़ा सा याद करो। देखो, मैंने तुम्हें कुछ ऐसा बताया था कि मान लो ये किसी एक ऑर्गेनिज्म का सेल है, मान लो ह्यूमन का सेल है, तो इसमें ह्यूमन का ही डीएनए है। मान लो ये जीन इंसुलिन का जीन है, ठीक है, या कोई भी जीन है, ठीक है। तो biotechnology में हम बेसिकली क्या करते हैं, किसी एक ऑर्गेनिज्म का डीएनए काट के किसी दूसरे ऑर्गेनिज्म में डालने की कोशिश करते हैं। लो ये डीएनए बाहर निकाल लो, किसी दूसरे ऑर्गेनिज्म में डालने की कोशिश करते हैं इस जीन को। जैसे कि मैं इसको मान लो डालने की कोशिश कर रही हूँ ई कोलाई के सेल में। ई कोलाई एक बैक्टीरिया है, लेकिन डायरेक्टली नहीं डालते, जनरली हम कैसे डालते हैं, वेक्टर के थ्रू डालते हैं। तो आप क्या करते हैं, एक वेक्टर ले लेते हैं, उसको काटते हैं, वेक्टर ले लेते हैं, उसको काटते हैं और अपना जो जीन है इसमें ठूसते हैं ऐसे, ठीक है, और इस वेक्टर को फिर इसमें डाल देते हैं। इसे हम होस्ट सेल कहते हैं। पूरा biotechnology में मैंने तुम्हें यही पढ़ाया है। क्या पढ़ाया है? किसी और ऑर्गेनिज्म का जीन किसी और ऑर्गेनिज्म में डाल देना, ठीक है। डालने के बड़े सारे तरीके बताए हैं, direct transfer, indirect transfer, vector के थ्रू, बहुत सारे तरीके बताए हैं। तो ऐसा हम करते क्यों हैं? एक एनिमल का जीन दूसरे एनिमल में डालने की बहुत सारी वजहें हो सकती हैं। या तो मैं ये चाहती हूँ कि जो इस एनिमल की कोई प्रॉपर्टी है, मान लो ये ह्यूमन बीइंग नहीं है, मान लो ये जुगनू है, जुगनू ग्लो करता है, है ना, मैं चाहती हूँ कि ये एनिमल भी ग्लो करने लग जाए, ई कोलाई में भी ऐसे ग्लो हो जाए, ग्लो आ जाए, ठीक है, बायोलुमिनेसेंस आ जाए, तो मैं इस जुगनू का जीन काट के ई कोलाई में डाल दूंगी। ऐसा हमने किया भी है, जुगनू का जीन काट के हमने प्लांट के अंदर डाला है तो बायोल्यूमिनेसेंट प्लांट्स बन गए हैं, प्लांट्स चमकने लगे हैं। या तो ये रीज़न हो सकता है कि मैं एक की प्रॉपर्टी दूसरे में डालना चाहती हूँ, या दूसरा ये रीज़न हो सकता है कि मैं इससे कुछ प्रोडक्ट बनवा के उसको निकाल के बेचना चाहती हूँ, जैसे इंसुलिन है। अब देखो इतना बंदा डायबिटीज़ से परेशान है, दुनिया में डायबिटीज़ बढ़ती जा रही है, क्यों यार? एक्सरसाइज नहीं करोगे, ठीक है, टीवी के आगे बैठे रहोगे, खाना पीना सही से नहीं खाओगे, बर्गर पिज़्ज़े खाओगे तो डायबिटीज़ होगी। डायबिटीज़ में इंसुलिन चाहिए, ठीक है, डायबिटीज़ टाइप 1 में इंसुलिन चाहिए। अब कहाँ से लाओगे यार इतना इंसुलिन, कहाँ से लाओगे? पहले तो हम करते थे कि गाय को काट के उसकी पैंक्रियास से इंसुलिन निकाल लेते थे, पिग को काट के इंसुलिन निकाल लेते थे, लेकिन वो तो फिर उनकी इंसुलिन है ना, तो हमारी बॉडी में वो नुकसान भी तो करेगी ना, रिएक्शन भी तो कर सकती है ना। तो हम क्या करेंगे, इससे पार पाने के लिए अपना इंसुलिन का जीन काट के ह्यूमन का बैक्टीरिया में डाल देंगे, बैक्टीरिया इंसुलिन बनाता रहेगा, हम यहाँ से इंसुलिन लेके बॉटल में पैक कर करके बेच देंगे। समझ रहे हो? हमने यही सब सीखना है इस चैप्टर में कि भैया ये जीन यहाँ से यहाँ डाला तो क्यों डाला, क्या फायदे हुए। I hope मैं क्लियर हूँ। आगे चलिए ओवरव्यू मैं आपको बता देती हूँ हम क्या क्या सीखेंगे इस चैप्टर में। हम सीखेंगे कि हमें क्या फायदा मिला, बेसिकली फायदा किस किस में मिला हमें, हमें एग्रीकल्चरल फील्ड में क्या फायदा मिला, एग्रीकल्चर के हम अंदर हमने बाहर से जीन डाल डाल के क्या फ़ायदा बनाया, हमें मेडिसिन के फील्ड में क्या फ़ायदा मिला, हमने मेडिसिन के फील्ड में क्या क्या फ़ायदा उठाया किसी और का जीन किसी और में डाल के, हमने ट्रांसजेनिक एनिमल्स बना के क्या फ़ायदा उठाया, ट्रांसजेनिक एनिमल्स बना के क्या फ़ायदा उठाया, और इन सब को करने के एथिकल इश्यूज क्या बनते हैं। अब मैं किसी ह्यूमन में जीन डाल दूं कि उस ह्यूमन के दांत बड़े बड़े हो जाएं और एक और जीन डाल दूं कि उसके पंख निकल आएं और उस ह्यूमन को मैं छोड़ दूं और वो सबको जा जा के मारने लग जाए, तो भैया कोई तो लिमिट है ना biotechnology की। आप जो आपका मन कर रहा है वो तो नहीं कर सकते ना। तो कुछ तो एथिकल इश्यूज हैं इसको लेके भैया, कुछ आप कर सकते हो चीज़ें, कुछ आप नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये चार टॉपिक्स हैं जो आज हम कवर करेंगे प्यारे बच्चों। चलिए शुरू करते हैं। Biotechnological applications in agriculture. छोटी मोटी एप्लीकेशंस तो हम लोग पढ़ेंगे, जैसे golden rice banana. We will study about flower saver tomato, we will study about BT cotton and we will study about RNA interference. ये चार मेन टॉपिक हैं जो मैं तुम्हें समझाना चाहती हूँ, ठीक है। चार मेन टॉपिक्स हैं, चलो एक एक करके शुरू करते हैं। देखो एनसीईआरटी कह रही है कि यार देखो 1960s में ग्रीन रेवोल्यूशन आया, तो ग्रीन रेवोल्यूशन से हमारी जो क्रॉप प्रोडक्शन है वो ट्रिपल हो गई। क्यों ट्रिपल हो गई, उसके कुछ रीजंस थे। पहला रीज़न ये था कि भैया हमने semi dwarf varieties of crops ले आई। फिर दूसरा रीज़न ये था हमने अच्छे इंसेक्टिसाइड, पेस्टिसाइड्स और फर्टिलाइजर यूज़ किए। तीसरा रीज़न ये था कि हमने इरिगेशन फैसिलिटी बहुत अच्छी यूज़ करी। तो ग्रीन रेवोल्यूशन से हमको बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ, हमारी क्रॉप जो है बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो गई। पर अब वो काफ़ी नहीं है। अब ह्यूमन पॉपुलेशन जिस तादाद में बढ़ रही है, देखो कल भी हमने ये पढ़ा था कि यार ह्यूमन पॉपुलेशन बढ़ रही है, इसलिए हमने पढ़ा था स्ट्रेटजीज ऑफ फूड इन्हेंसमेंट, कि हम कैसे बेटर प्लांट्स बना सकते हैं ताकि हम इस बढ़ती जनसंख्या का पेट भर सकें। आज भी हम वही पढ़ रहे हैं कि पॉपुलेशन ज़्यादा हो रखी है, तो भाई कैसे हम फूड प्रोडक्शन को और ज़्यादा बढ़ाएं। कल हमने ट्रेडिशनल मेथड से बढ़ाया था अपनी फूड प्रोडक्शन को, हाइब्रिडाइजेशन कर करके प्लांट्स की नई ब्रीड बना दी थी। आज हम हाइब्रिडाइजेशन करके प्लांट्स की नई ब्रीड नहीं बनाएंगे। आज बस हमें जो जीन मन किया उसको काट के प्लांट में डाल देंगे, प्लांट लो जी सुपर प्लांट बन गया। तो इस तरीके से हम क्रॉप प्रोडक्शन को इंक्रीज करने की कोशिश करेंगे।
तो एनसीईआरटी कह रही है ग्रीन रेवोल्यूशन से जो कुछ हुआ हुआ, पर अब हम चलेंगे biotechnology की तरफ। हम ऐसे प्लांट्स बनाएंगे फॉरेन जीन्स डाल के जो कि ये सब चीज़ें कर पाएंगे। क्या क्या चीज़ें कर पाएंगे? Made crops more tolerant to abiotic stress. ऐसी क्रॉप्स बनाएंगे बेटा जो कम पानी है तो भी जिंदा रह सके, ठीक है, कोई ठंड का इलाका है तो भी जिंदा रह सके। मतलब उन प्लांट्स को रिकॉम्बिनेंट कर देंगे, बाहर का जीन डाल देंगे उसमें और वो प्लांट शक्तिशाली बन जाएगा। Reduced reliance on chemical pesticides, ऐसे प्लांट बना देंगे जो अपना पेस्टिसाइड खुद प्रोड्यूस कर रहे हैं, आपको बाहर से पेस्टिसाइड डालने की जरूरत नहीं है। पेस्ट रेजिस्टेंट प्लांट्स, इसमें एग्जांपल बीटी कॉटन है जो मैं तुम्हें पढ़ाऊंगी। ऐसे प्लांट्स बना देंगे जो कि पोस्ट हार्वेस्ट लॉसेस को कम कर दें। ऐसे प्लांट्स बना देंगे जो मिनरल्स को बेटर तरीके से यूज कर सकें, तो मतलब जो मिनरल डेफिशिएंट सॉइल है उसमें भी बढ़िया तरीके से प्लांट्स उग सकें। ऐसे प्लांट्स बना देंगे जिनकी न्यूट्रिशनल वैल्यू ऑफ फूड बहुत ज़्यादा है, जैसे विटामिन ए इनरिच्ड राइस। अब ज़रा इसके बारे में पढ़ लेते हैं। We are talking about golden rice, ये इंपॉर्टेंट है neet पॉइंट ऑफ व्यू से। गोल्डन राइस के बारे में तुमसे पूछा जा सकता है। ये ऐसे राइस होते हैं जो वाइट कलर के ना होके येलोइश कलर के होते हैं। अब येलो तो मेरे पास है नहीं, so I will go with this colour, ऐसे, इसलिए इनका नाम गोल्डन राइस है। तो ये येलो कलर के क्यों हैं? हम क्या करते हैं बेटा, ऐसी पॉपुलेशंस में जहां पर लोगों को विटामिन ए की बहुत कमी है, आंखों में बहुत दिक्कत आ रहा है, विटामिन ए से आंखों में दिक्कत आ जाता है, तो उनको अलग से विटामिन ए की गोलियां देने के बजाय हम क्या करते हैं, विटामिन ए का जीन काट के, विटामिन ए का भी नहीं, विटामिन ए का जो प्रिकर्सर होता है, क्या, बीटा कैरोटीन। बीटा कैरोटीन कौन है? प्रिकर्सर ऑफ विटामिन ए, मतलब इससे विटामिन ए बनेगा, Precursor of vitamin A. Beta carotene का जीन काट के राइस के अंदर डाल देते हैं, तो अब राइस बीटा कैरोटीन प्रोड्यूस करने लग गया। Beta carotene is yellow in colour, इसीलिए ये राइस जो है वो येलो कलर का होता है। अब ये राइस जो भी खाएगा उसका बीटा कैरोटीन अंदर जाके कन्वर्ट हो जाएगा विटामिन ए में, उसकी आंखों की शक्ति बढ़ जाएगी। सो ये देखो डीएनए रिकॉम्बिनेंट टेक्नोलॉजी का कमाल है ये गोल्डन राइस वाला। ये पॉइंट्स क्लियर हैं, मैं आगे चल रही हूं, चलो आइए आगे चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट, <clears throat> एक मिनट बेटा, अरे एक तो इतना बच्चा फोन करता है, बाय गॉड। चलो आगे सुनो। ये तो था मेजर मेजर सी बातें। अब हम स्पेसिफिक बातों पे चलेंगे कि एग्रीकल्चर में हमें कहाँ कहाँ फ़ायदा हुआ है। दो बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल्स हैं, एक तो बीटी कॉटन का एग्जाम्पल है, एक है आरएनए इंटरफेरेंस का। बहुत क्वेश्चन आता है इसमें neet में, तो ध्यान से ध्यान से मेरी बात सुनेंगे। बीटी कॉटन के बारे में समझने से पहले मुझे एक बैक्टीरिया के बारे में समझना पड़ेगा, बैसिलस थ्योरेंजेनेसिस। ये शांत सा बैक्टीरिया जो तुम्हें दिख रहा है, ये बैसिलस थ्योरेंजेनेसिस है। बैसिलस थ्योरेंजेनेसिस के पास एक जीन होता है, ये जीन दिख रहा है यहां से यहां तक, एक जीन होता है जिसको बोलते हैं क्राई जीन, जैसे रोने वाला होता है क्राई, CRY, cry gene, ठीक है। क्राई जीन ऑब्वियसली आरएनए बनाता होगा, फिर प्रोटीन बनाता होगा, तो यहां ये एक प्रोटीन बनाता है जिसको बोलते हैं क्राई प्रोटीन। क्राई प्रोटीन की खास बात ये है, मान लो ये भी क्राई प्रोटीन, कि ये एक इनएक्टिव टॉक्सिन है, मतलब है तो जहर, परंतु इनएक्टिव जहर है, एक्टिव नहीं है। तो बड़ा ही हार्मलेस सा ये बैक्टीरिया लग रहा है। लेकिन अगर इस बैक्टीरिया को कोई खा जाए, कोई दुष्ट कीड़ा इस बैक्टीरिया को खाने की कोशिश करे, मान लो ये कीड़ा इसे खाने की कोशिश कर रहा है, ठीक है, दुष्ट कीड़ा इसे खाने की कोशिश कर रहा है, तो बैक्टीरिया माँ का, बाप का, भाई का, दादा का, सबका बदला ले लेगा। कैसे लेगा? बैक्टीरिया कहेगा कि मैं तो मरूंगा लेकिन तुझे भी नहीं छोड़ूंगा। ये इस कीड़े की गट है, ये इसकी फोरगट है, ये इसकी मिड गट है और ये इसकी हाइंड गट है। तो क्या होता है मेरे बच्चों, ये बैक्टीरिया तो मर गया, अब इसका टॉक्सिन जो है इसके मिड गट में चला गया, मिड गट में चला गया इसका टॉक्सिन। अब मिड गट में था अल्कलाइन पीएच और ये हो गया एक्टिव अल्कलाइन पीएच की वजह से, और एक्टिव होने की वजह से अब इसने इसकी मिड गट में छेद कर दिया, ऐसे परफोरेशन कर दी और ये कीड़ा मर गया, ठीक है, ये है परफोरेशन।
समझ रहे हो? तो ये है बहुत रिवेंजफुल बैक्टीरिया। तो इसकी इस, अब तुम कहोगे अच्छा चलो अभी तो नहीं कहोगे, बाद में कहोगे, तो इसकी इस रिवेंज के नेचर का मैंने फ़ायदा उठा लिया। मैंने क्या किया, मैंने ये जीन काट लिया। लाओ काट लो, कैंची लो एक, यहाँ से जीन काटो, यहाँ से जीन काटो, ये जीन काट लो, क्राई जीन काट लो। और ये क्राई जीन मैंने बड़ी सारी क्रॉप्स में डाल दिया। मैंने एक कॉटन में डाल दिया। कौन कौन सी क्रॉप्स में डलता है ये मैं लिख देती हूँ अभी। ये डलता है बेसिकली बीटी क्रॉप्स, बता देती हूँ कौन कौन सी है, कैसे याद करना है तुम्हें। देखो टोमेटो पोटैटो, टोमेटो पोटैटो याद रह जाएगा, राइस अलग से है बीच में, फिर सी से कॉर्न, सी से cotton, BT corn, BT cotton, BT rice, ये आज तक इंडिया में बनाए गए हैं। ठीक है जी, इंडिया में क्या पूरे वर्ल्ड में बनाए गए हैं। तो आपको इनके नाम याद रखने हैं क्योंकि ये एनसीईआरटी में दिए हुए हैं। कैसे याद करना है, सीसी वाले याद कर लो, फिर टोमेटो पोटैटो याद कर लो, बीच में राइस रख दो। फर्स्ट क्रॉप जो बीटी क्रॉप जो इंडिया में इंट्रोड्यूस हुई थी, that was BT brinjal. First crop जो इंडिया में इंट्रोड्यूस हुई थी वो बीटी कॉटन नहीं था। First BT crop to be introduced in India, ये भी बात याद रखनी है तुमको। ठीक है मेरे बच्चों, अब सुनो मेरी बात। ये अरे ये कट रहा है क्या, टू बी इंट्रोड्यूस्ड इन, अरे चलो कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, थोड़ा सा ध्यान रखूंगी, इतना ना लिखूं। ठीक है, ये क्रॉप्स की बात तुम्हें पहली बात तो याद रखनी है। तो अब क्या हुआ, इन क्रॉप्स में हमने वो जीन डाला तो ये क्रॉप्स भी वो जहर बनाने लगी, इनएक्टिव पॉइजन बनाने लगी। ठीक है, जैसे ही किसी कीड़े ने इसको काटा, टोमेटो को काटा या पोटैटो को काटा, तो वो कीड़े के अंदर वो जहर चला गया और वो कीड़ा मर गया। अब तुम कहोगे कि मैम ये टोमेटो तो हम भी खाएंगे तो हम नहीं मरते हैं। बेटा ये टॉक्सिन सबको इफेक्ट नहीं करता, ये सिर्फ खराब खराब जो कीड़े हैं हमें जिनको मारना चाहते हैं उनको इफेक्ट करता है, बर्ड्स को, मैमल्स को, गुड इंसेक्ट्स को ये इफेक्ट नहीं करता, हनी बीज वगैरह को नहीं मारता। I hope ये बात क्लियर है। अब आगे चलो, कुछ चीज़ें हैं जो एनसीईआरटी में दी हुई हैं। बैसिलस थ्यूरिनजेनेसिस के जो जीन्स हैं ये तीन कैटेगरी ऑफ इंसेक्ट्स पे अटैक करते हैं, लेपिडोप्टेरन्स, डायप्टेरन्स और कोलियोप्टेरन्स। इसको याद करने का क्या तरीका है, कोलियो, कोली होती है जो, कोली मतलब बाउल, हरियाणवी में पंजाबी में कोली बोलते हैं। कोली में बहुत सारे बीटल्स हैं, ऐसे मैं इमेजिन करती हूँ। तो कोलियोप्टेरन्स में बीटल्स आते हैं, ठीक है। डायप्टेरन्स, डायपर लगा के कौन घूमते हैं? मॉस्किटो और हाउस फ्लाई। हालांकि बहुत ही स्टूपिड तरीका है ये याद करने का, लेकिन तुम्हें याद तो हो ही जाएगा। देखो यार, ये याद करके जाना है, ऐसे मत मुंह उठा के चले जाना कि नहीं नहीं छोड़ो ये इंपॉर्टेंट नहीं है। एक एक वर्ड एनसीईआरटी का याद करके जाना है neet में, कुछ भी हो जाए चाहे। लेपिडोप्टेरन्स में लंबे लंबे नाम है तो लपेट लो, लेपिडोप्टेरन्स लपेट लो लपेट लो। Bud worm, boll worm, army worm, लंबे लंबे नाम है, लपेट लो सारे। ठीक है, ये तीन कैटेगरीज पे ये अटैक करता है। अब बीटी कॉटन पे आ जाओ यार। बीटी कॉटन को सबसे ज्यादा अटैक करता है कॉटन बॉल वॉर्म, इसको चैन से उगने नहीं देता। ठीक है, देखो ये बॉल वॉर्म यहाँ पे अटैक कर रहा है इसके ऊपर, तो अपन ने बीटी कॉटन बना लिया। अब जब भी बॉल वॉर्म आता था, बॉल वॉर्म खाता था, कॉटन को खाता था, अब वो मर जाता था। क्यों? क्योंकि कॉटन ने टॉक्सिन प्रोड्यूस किया हुआ है। लो जी, तो कॉटन के ऊपर पेस्टिसाइड डालने की जरूरत है नहीं, क्योंकि कॉटन ने अपना पेस्टिसाइड खुद ही प्रोड्यूस कर लिया है। This is what we call pest resistant plants. तो पेस्ट रेजिस्टेंट प्लांट्स का एग्जाम्पल तुमको पता होना चाहिए। जितनी भी बीटी क्रॉप्स हैं वो सारी पेस्ट रेजिस्टेंट प्लांट्स हैं। ठीक है जी, बस ये टॉपिक यहाँ पे खत्म हो गया। अब तुम्हें बस लास्ट बात याद रखनी है। तुम्हारी एनसीईआरटी में क्या हुआ है कि यार देखो, कॉटन बॉलवॉर्म या बॉलवॉर्म, अरे कॉटन बॉलवॉर्म और कॉर्न बोरर, इसके लिए अलग अलग जीन बताए हुए हैं। वो जीन तुमको याद करने हैं क्योंकि neet के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात है जो मैं तुम्हें इस वक्त बता रही हूँ। दो अलग अलग जीन बताए हुए हैं, ठीक है, क्राई जीन्स ही हैं लेकिन क्राई जीन के अलग अलग टाइप है कि इसके लिए कौन सा जीन चाहिए होता है, इसके लिए कौन सा जीन चाहिए होता है। तो कैसे याद करेंगे, देखो ये बड़ा है तो इसमें दो क्राई जीन चाहिए, क्राई क्राई। ये छोटा है तो इसके लिए एक ही क्राई जीन चाहिए, क्राई। फिर इनको नंबरिंग कर लो, ये 1 होएगा, ये 2 होएगा, ये एक ही है तो ये 1 होएगा। तो कॉटन वाले को गर्मी बहुत लगती है, ठीक है, क्यों? कॉटन में बेचारा छुपा रहता है बॉलवॉर्म, तो इसको चाहिए AC, cry 1 AC, और यहाँ पे AB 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 AB, याद हो जाएगा। क्राई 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 1 2 और 1, इसको AC चाहिए क्योंकि कॉटन में तो गर्मी ज़्यादा लगती है, फिर AB AB, बोलो हो जाएगा। इसमें से बहुत ज़्यादा चांसेस हैं आपको क्वेश्चन आने के। I hope ये बिल्कुल क्लियर है। यस, चलिए आगे चलिए। बीटी क्रॉप्स वाली बात हो गई, आगे चलिए। आरएनए इंटरफेरेंस, तुम में से ज़्यादातर को आरएनए इंटरफेरेंस नहीं समझ में आता है ना, नहीं आता ना? लाओ इसी खुशी में पानी पी लिया जाए।
अभी समझाते हैं, रुको। देखो <clears throat> तुमको पहले पृष्ठभूमि बताती हूँ स्टोरी की क्या है। एक था टोबैको प्लांट, बहुत परेशान है बाबू, बहुत परेशान है। टोबैको प्लांट का यही रोना है, बहुत परेशान है, बहुत परेशान हो गए हैं। क्यों है इतना परेशान टोबैको प्लांट? इस पे एक नेमेटोड अटैक कर रहा है। नेमेटोड कौन है पहली बात तो भैया एस्क हेलमिन्थीज फाइलम के मेंबर हैं, एस्क हेलमिन्थीज फाइलम के मेंबर है, ठीक है। तो ये इतना गंदा होता है, इतना गंदा होता है कि टोबैको की रूट में घुस जाता है। ये छोटू छोटू होते हैं, बिल्कुल नीनू नीनू से, माइक्रोस्कोपिक होते हैं। ये मत सोचो कि सारे एस्क हेलमिन्थीज लंबे लंबे होंगे राउंड वॉर्म जैसे, नीनू नीनू होते हैं। ये इसके रूट में घुस जाता है और एक बीमारी कॉज करता है जिसे बोलते हैं हम root knot, root knot of tobacco, जिससे टोबैको की प्रोड्यूस बिल्कुल खराब हो जाती है। कुछ ऐसा दिखता है रूट not, देखो ये ऐसा दिखता है रूट not of tobacco, ठीक है जी। देखो ये अपना टोबैको प्लांट है, बेचारा आराम से जी रहा था, ये टोबैको प्लांट की रूट है। और ये कौन है, देखो ये और ये है तुम्हारा नेमेटोड। ये तुम्हारे नेमेटोड हैं जो कि इसके अंदर घुसने की कोशिश करते हैं और ये घुस भी जाते हैं इसके अंदर, ठीक है। बहुत बुरा होता है इनके साथ। इस नेमेटोड का नाम क्या है, इस नेमेटोड का नाम क्या है वो तुमको पता होना चाहिए, मिलोइडिगाइन। ये क्वेश्चन बनेगा, स्पेलिंग मिलोइडिगाइन इनकॉग्निशिया। ऐसे याद रखो कि ये इनकॉग्निटो मोड में रहता है ना, दिखता तो है नहीं, माइक्रोस्कोपिक है, इनकॉग्निटो मोड में रहता है, मिलाइडोगाइन इनकॉग्निशिया, ठीक है। ये इसके ऊपर अटैक मारता है। इसका नाम बेटा याद कर लेना, मिलोइडिगाइन इनकॉग्निशिया, करना ही पड़ेगा, ठीक है। अब इस पैथोजन को हराने के लिए, इस पेस्ट को हराने के लिए हम आरएनए इंटरफेरेंस का सहारा लेंगे। आरएनए इंटरफेरेंस है क्या, पहले ये बता देती हूँ मैं। मान लो ये मिलोइडिगाइन ये रहा, ये मिलोइडिगाइन है, दुष्ट स्माइल कर रहा है, बड़ा खुश है। <laughs> <laughs> बहुत खुश है। इसके पास कोई जीन है, जीन तो बहुत सारे हैं लेकिन मैं कुछ स्पेसिफिक जीन की बात कर रही हूँ। मान लो ये डीएनए, ये डीएनए का टेम्पलेट है, टेम्पलेट समझते हो जिससे आरएनए बनेगा। तो इस डीएनए की वजह से एक आरएनए बन गया, ऐसे आरएनए बन गया इसके ऊपर। तो ये आरएनए थोड़ा सेपरेट कर लेते हैं, ये आरएनए एमआरएनए बन गया। इस आरएनए से एक ऐसा प्रोटीन बन रहा है जो कि मिलोइडीगाइन के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक ऐसा प्रोटीन बन रहा है जो कि मिलोइडीगाइन की ज़िंदगी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। देखो समझ में आएगा, बिल्कुल कुछ नहीं है, बहुत सिंपल बात है। सुनो, बहुत इंपॉर्टेंट प्रोटीन है। आरएनए इंटरफेरेंस में हम ये क्या करते हैं, हम किसी तरीके से इस एमआरएनए के ऊपर, देखो ये इसको बोलते हैं सेंस स्ट्रैंड, क्या बोलते हैं, सेंस आरएनए, सेंस आरएनए, ठीक है, क्योंकि ये बना रहा है प्रोटीन को। हम किसी तरीके से मिलोइडीगाइन की बॉडी में इस आरएनए का कॉम्प्लीमेंट्री आरएनए घुसा देंगे। क्या करेंगे, इस आरएनए का कॉम्प्लीमेंट्री आरएनए घुसा देंगे। कॉम्प्लीमेंट्री आरएनए मतलब anti sense RNA, anti sense RNA घुसा देंगे इसकी बॉडी में, और ये आरएनए घुस के इससे बाइंड कर जाएगा क्योंकि ये कॉम्प्लीमेंट्री है, तो ये डबल स्ट्रैंडेड आरएनए हो जाएगा। और डबल स्ट्रैंडेड आरएनए कभी भी प्रोटीन नहीं बना पाता, तो मिलोइडीगाइन मर जाएगा। क्या किया हमने, अब ये कैसे किया वो मैं तुम्हें बाद में बताऊंगी, ये पूरा कांड हमने कैसे रचा है वो हम बाद में बताएंगे। अभी सुनो हुआ क्या है। कोई डीएनए था, डीएनए से आरएनए बन रहा था, आरएनए से प्रोटीन बन रहा था, ये प्रोटीन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट था। तो हमने क्या किया, इस सेंस आरएनए का एक एंटी सेंस आरएनए बना के मिलोइडीगाइन के अंदर डाल दिया और एंटी सेंस उससे बाइंड कर गया, डबल स्ट्रैंडेड आरएनए बन गया। डबल स्ट्रैंडेड आरएनए कभी भी प्रोटीन नहीं बनाता, ठीक है, इसीलिए इसे आरएनए इंटरफेरेंस कहते हैं, क्योंकि आरएनए के काम में हमने इंटरफेयर कर दिया, टांग अड़ा दी जाके, इसीलिए इसे जीन साइलेंसिंग भी कहते हैं, क्योंकि इसने इस जीन को साइलेंस कर दिया, अब इस जीन से प्रोटीन नहीं बन रहा। इसीलिए इसे एंटीसेंस टेक्नोलॉजी भी कहते हैं, एंटीसेंस आरएनए टेक्नोलॉजी भी कहते हैं। क्यों मेरे बच्चों, क्यों कहते हैं? क्योंकि एंटीसेंस आरएनए तुमने इसकी बॉडी में डाल दिया। अब ये सारा बात हुआ कैसे? तुम कहोगे मैडम ये बात तो सही है, लेकिन अब ये हुआ कैसे और इस पे क्वेश्चन कैसे आते हैं? देखो हुआ कुछ ऐसे, हम टोबैको के प्लांट का सेल ले लेंगे, टोबैको का सेल ले लेंगे, उसमें हम ये मिलॉइडिगाइन का जीन काट के उसके अंदर डाल देंगे। मतलब इसी मिलॉइडिगाइन का नहीं भाई, किसी और मिलॉइडिगाइन का ये इंपॉर्टेंट जीन काट के उसमें डाल देंगे। लेकिन ध्यान से सुनो, ये बात बच्चों को समझ में नहीं आती। हम ये जीन इस तरीके से डालेंगे, देखो ये टेम्पलेट है, ये नॉन टेम्पलेट है, इधर वाला नॉन टेम्पलेट है। हम इस तरीके से डालेंगे। हमने मान लो ये जीन काट लिया, यहाँ से जीन काट लिया, ये रहा जीन। हम क्या करेंगे, टेम्पलेट और नॉन टेम्पलेट को सेपरेट कर लेंगे। This is template और ये नॉन टेम्पलेट, इनको सेपरेट कर लिया हमने यहाँ से निकाल के। और हम टोबैको प्लांट में इस तरीके से डालेंगे कि टेम्पलेट भी आरएनए बनाए और नॉन टेम्पलेट भी आरएनए बनाए। अरे ये फिर इधर चला गया होगा, तुम लोगों को दिख नहीं रहा होगा, है ना? लाओ लाओ, कोई बात नहीं, थोड़ा सा और इधर कर देते हैं। ये बात समझ गए तो पूरी टेक्नोलॉजी समझ जाओगे, अगर ये बात नहीं समझोगे तो नहीं समझ में आएगा। ध्यान से सुनो मैं क्या बोल रही हूँ। हमने क्या किया, इसका जीन काट के उठाया, इस जीन को सेपरेट किया, टेम्पलेट और नॉन टेम्पलेट दोनों करके यहाँ पे दोनों डाल दिए, नॉन टेम्पलेट भी डाल दिया और टेम्पलेट भी डाल दिया। तो यहां से दो प्रकार का आरएनए बना। देखो एक तो ऐसा आरएनए बना, देखो टेम्पलेट से, ये टेम्पलेट है, टेम्पलेट से ये वाला आरएनए बन रहा है ना, ब्लू वाला, ब्लू वाला कौन सा सेंस आरएनए बना, तो यहाँ पे सेंस आरएनए भी बना, this is sense RNA. और नॉन टेम्पलेट से भी आरएनए बना, तो नॉन टेम्पलेट से कैसा आरएनए बना, इसका कॉम्प्लीमेंट्री आरएनए बना ये वाला। तो यहां से जो आरएनए बना it was antisense RNA, antisense RNA बना, मतलब टोबैको प्लांट के अंदर मैंने सेंस और एंटीसेंस आरएनए दोनों बना दिए, ठीक है। अब ये दोनों कॉम्प्लीमेंट्री हैं, तो तुम्हें क्या लगता है क्या होगा बेटा, ये डबल स्ट्रैंडेड बनेंगे ना इसके अंदर, ऐसे डबल स्ट्रैंडेड बन जाएंगे।
ऐसे डबल स्ट्रैंडेड बन जाएंगे। तो इसको मैं बोलूंगी डबल स्ट्रैंडेड आरएनए। ध्यान से सुनो अब क्या हुआ, ध्यान से सुनो अब क्या हुआ। ये double stranded RNA tobacco cell के अंदर पड़ा हुआ है। अब जब भी मिलॉइडिगाइन आया, मान लो मैं मिलॉइडिगाइन हूं, how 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 how, और मैं इस टोबैको सेल को खा रही हूँ, हाउ, तो मेरे अंदर ये डबल स्ट्रैंडेड आरएनए चला गया। ये डबल स्ट्रैंडेड आरएनए मिलॉइडिगाइन की बॉडी में जाके, मिलॉइडिगाइन की बॉडी में चला गया ये डबल स्ट्रैंडेड आरएनए। जब इसने ये खा लिया मान लो, तो ये इसकी बॉडी में चला गया। यहाँ पे बेटा कुछ एंजाइम्स होते हैं जो इनके पहले तो टुकड़े टुकड़े करते हैं, इनके टुकड़े टुकड़े करते हैं, फिर इनको सिंगल स्ट्रैंडेड कर देते हैं। तो बेटा यहाँ पे ऐसे सिंगल स्ट्रैंडेड टुकड़े घूमते हैं ऐसे यहाँ से, और ये ब्लू वाले के भी टुकड़े होते हैं, ब्लू वाले के भी टुकड़े घूम रहे हैं ऐसे, छोटे छोटे टुकड़े घूम रहे हैं, ठीक है। ये सिंगल स्ट्रैंडेड टुकड़े यहाँ पे आके इसके चिपक के इसको चुप करा देते हैं। ध्यान से देखो इधर, ये सिंगल स्ट्रैंडेड एंटीसेंस वाले टुकड़े, ये सिंगल एंटीसेंस वाले टुकड़े जुड़ेंगे ना, देखो एंटीसेंस ही इसका कॉम्प्लीमेंट्री है ना, ये टुकड़े इसके ऊपर ऐसे जुड़ के इसको डबल स्ट्रैंडेड करके इसको साइलेंट करा देते हैं। ठीक है, समझ में आया? जल्दी बोलो समझ में आया? फिर मैं एक बार दोबारा से रिवाइज कराऊंगी, रिवाइज कराऊंगी मैं, पहले बोलो समझ में आया? किस किस को समझ में आया जल्दी से बोल दो। कीप यूनिटी को समझ में आया है, रूपाली को समझ में आया है, बोलिए। अरे अरमिन को समझ में आया है, प्रज्ञा को समझ में आया है, मुस्तफ़ा को समझ में आया है, शिज को समझ में आया है, निशात को समझ में आया है। <laughs> चलो आ ही गया, आ ही गया, आ ही गया। चलो थोड़ा सा रिवाइज करा देती हूँ, बस थोड़ा सा रिवाइज करा देती हूँ और ये बता देती हूँ क्वेश्चन क्या आएगा इसमें। आरएनए इंटरफेरेंस का मतलब है कि आपने आरएनए को डबल स्ट्रैंडेड करना है ताकि वो प्रोटीन ना बना सके। इसी को जीन साइलेंसिंग भी कहते हैं क्योंकि जीन अपना काम नहीं कर पा रहा। इसी को एंटीसेंस टेक्नोलॉजी भी कहते हैं क्योंकि सेंस आरएनए को एंटीसेंस आरएनए से आपने कंबाइन कर दिया है। होता कैसे? आपने मिलॉइडिगाइन का एक इंपॉर्टेंट जीन काट लिया जिसका प्रोटीन इतना इंपॉर्टेंट है, अगर नहीं बना तो मिलॉइडिगाइन मर जाएगा। जीन काट के टेम्पलेट और नॉन टेम्पलेट दोनों डाल दिए, यहाँ पे टेम्पलेट भी डाल दिया और नॉन टेम्पलेट भी डाल दिया, और दोनों से आरएनए बनवा लिया। टेम्पलेट से सेंस आरएनए बन गया, नॉन टेम्पलेट से एंटीसेंस आरएनए बन गया। तो यहाँ से डबल स्ट्रैंडेड आरएनए बन गया क्योंकि ये दोनों कॉम्प्लीमेंट्री थे।
ये डबल स्ट्रैंडेड आरएनए जब मिलाइडिगाइन ने खाया, मिलाइडिगाइन आया ना खाने के लिए, इन्फेक्शन करने के लिए आया कि अब तो मैं खा जाऊंगा, हाँ, उसने टोबैको प्लांट को खाया, टोबैको सेल को खाया, तो टोबैको सेल से ये डबल स्ट्रैंडेड आरएनए इसके अंदर चला गया। इसकी बॉडी ने क्या किया, इसकी बॉडी में कुछ ऐसे एंजाइम्स होते हैं जो इस डबल स्ट्रैंडेड आरएनए को पहले तो टुकड़े करेंगे और टुकड़े करके इनको सिंगल स्ट्रैंडेड कर देंगे। अब ये सिंगल स्ट्रैंडेड टुकड़े जो एंटीसेंस आरएनए के घूम रहे हैं, ये इसके सेंस आरएनए पे लग जाएंगे और इसके सेंस आरएनए को चुप करा देंगे। क्वेश्चन क्या आएगा इससे? पहला क्वेश्चन आ सकता है निमेटोड का नाम मिलॉइडिगाइन इनकॉग्निशिया, कौन सी बीमारी कॉज करता है? Root knot. कहाँ पे कॉज करता है? टोबैको प्लांट में कॉज करता है। किसने ये इनिशिएट किया? आरएनएआई, आरएनए इंटरफेरेंस को आरएनएआई भी लिख देते हैं ना, आरएनएआई किसने इनिशिएट किया? तो हमेशा याद रखना, हालांकि अंत में काम सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए ही कर रहा है, लेकिन it is initiated by double stranded RNA. ये भगवान के लिए याद रख लेना, initiated by double stranded RNA. हमेशा बार बार ये क्वेश्चन आता है कि भैया आरएनएआई को कौन इनिशिएट करता है, कौन इनिशिएट करता है? तो बेटा जी डबल स्ट्रैंडेड आरएनए इनिशिएट करता है। ठीक है, क्लियर है। अब आरएनएआई का एक और अच्छा एग्जाम्पल तुम देख सकते हो। अच्छा, आरएनएआई करके देखो, बेचारा टोबैको क्लीन हो गया, रूट not खत्म हो गया। आरएनएआई का एक और अच्छा एग्जाम्पल कर सकते हो तुम फ्लावर सेवर टोमेटो से। तुम्हें पता है अगर एक नॉर्मल टोमेटो दुकान पे पड़ा रहे, ये नॉर्मल टोमेटो है, अगर ये दुकान पे पड़ा रहे तो ये 2-3 दिन के अंदर खराब हो जाएगा। क्यों? इसकी ये जो ये सॉफ्ट हो जाएगी, बॉल सॉफ्ट हो जाएगी। होता क्या है कि इसके अंदर एक जीन होता है जो कि आरएनए प्रोड्यूस करेगा, आरएनए से एक प्रोटीन बनेगा जो कि एंजाइम बनेगा आगे जाके। प्रोटीन से एंजाइम बनते हैं ना, मतलब प्रोटीन ही एंजाइम होते हैं ना। एक एंजाइम बनता है पॉलीगैलेक्टुरोनेज, पॉलीगैलेक्टुरोनेज, ठीक है। पॉलीगैलेक्टुरोनेज एंजाइम क्या करता है, इसके यहाँ पे जो कवर है ना, इसको सॉफ्ट करता है, पेक्टिन को डिग्रेड करता है और इसको सॉफ्ट करता है, तो टमाटर पिलपिला हो जाता है। आरएनएआई से, आरएनए इंटरफेरेंस से मैंने इस एंजाइम की प्रोडक्शन को बंद कर दिया। मैंने तो क्या, किसी साइंटिस्ट ने किया, इस एंजाइम की प्रोडक्शन को बंद किया। कैसे बंद किया समझ सकते हो तुम? इस आरएनए को डबल स्ट्रैंडेड कर दिया, डबल स्ट्रैंडेड कर दिया तो प्रोटीन नहीं बना, ये ना ये एंजाइम बना, ना ये सेल वॉल्स डिग्रेड हुई और ना ये सॉफ्ट हुआ। तो क्या बढ़ गई इसकी? Increased shelf life.
इसकी शेल्फ लाइफ इंक्रीज हो गई। किसका एग्जाम्पल है ये? Flavr Savr tomato RNA interference का एग्जाम्पल है। क्लियर? चलो आगे चलते हैं फिर इसी बात पे। <clears throat> खत्म। एग्रीकल्चर में जितनी एप्लीकेशंस थी मेन मेन आपने कर ली। क्या क्या किया आपने? विटामिन ए राइस कर लिया आपने, फ्लेवर सेवर टोमेटो कर लिया आपने, बीटी कॉटन कर लिया आपने, आरएनए इंटरफेरेंस वाला टोबैको वाला एग्जाम्पल कर लिया। ये चार ही एग्जाम्पल पे से क्वेश्चन आता है बार बार, ठीक है। अब आ जाओ एप्लीकेशंस इन मेडिसिन। तीन एप्लीकेशन बताता है मेडिसिन के अंदर। एक थेराप्यूटिक्स। थेराप्यूटिक्स क्या होता है बेटा? मेडिसिन्स बनाना। रिकॉम्बिनेंट तरीके से मेडिसिन बना लिया आपने, ह्यूमन इंसुलिन बनाई है आपने ई कोलाई के अंदर, ह्यूमुलिन बोलते हैं उसको। ह्यूमन इंसुलिन बनाई है आपने ई कोलाई के अंदर, इसके बारे में हम पढ़ेंगे। दूसरी बात जीन थेरेपी के बारे में हम पढ़ेंगे। तीसरी बात मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस के बारे में हम पढ़ेंगे। देखो कुछ इंपॉर्टेंट बातें याद रखनी है, कुछ इंपॉर्टेंट बातें याद रखनी है। ये तीन तो बातें याद रखनी है। एक छोटे से पैरा में ये बात कही गई है कि बहुत सारे रिकॉम्बिनेंट थेराप्यूटिक्स जो हैं वो वर्ल्ड में इस वक्त डिस्ट्रीब्यूट हो रहे हैं, ठीक है। अराउंड 30 रिकॉम्बिनेंट थेराप्यूटिक्स पूरे वर्ल्ड में डिस्ट्रीब्यूट हो रहे हैं, वर्ल्ड में। उनमें से सिर्फ 12 इंडिया में डिस्ट्रीब्यूट होते हैं, सिर्फ 12 जो हैं वो इंडिया के अंदर डिस्ट्रीब्यूट होने की आपको वो मिली है, क्या बोलते हैं, इजाज़त मिली है। रुको मैं ये नंबर चेक कर लेती हूँ सही है कि नहीं। वैसे तो सही है बट फिर भी एक बार चेक कर लिया जाए। हाँ सही है, सही है, बिल्कुल सही है। तो ये नंबर आपको पता होना चाहिए neet पॉइंट ऑफ व्यू से, अगर आ गया तो फिर क्या करेंगे, नहीं पता हुआ हमें, है ना। 30 पूरी दुनिया में है और 12 अपने इंडिया में डिस्ट्रीब्यूट होते हैं, ये बात याद होनी चाहिए। अगला आओ ह्यूमुलिन पे आओ। देखो यार, तुम समझते हो कि इतना डायबिटीज दुनिया में फैला हुआ है, डायबिटीज टाइप 1 में आपको इंसुलिन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। ह्यूमन इंसुलिन को ह्यूमुलिन भी कहा जाता है, ठीक है। तो पहले तुम क्या करते थे, मैंने जैसे बताया था पहले भी, काओ को मारो, उसकी पैंक्रियाज से बोवाइन इंसुलिन निकाल लो, पिग को मारो, मार दो मार दो, क्या करेंगे जिंदा रखे इनको, है ना। मतलब ये तो हम सोचते नहीं कि दूसरा एनिमल है मारना नहीं है, वो तो बात छोड़ो, हमारे अपना नुकसान है इनको मारने में। पोर्काइन इंसुलिन, ये बेटा इंसुलिन तो है, अब आप ये देते थे इंजेक्शन इन लोगों को, लेकिन यार ये किसी और का इंसुलिन है तो बेटा ये एलर्जिक रिएक्शन कर देता है हमारी बॉडी में, तो अपने को इससे कोई मतलब नहीं है कि इसको मारना नहीं, इसको मारना नहीं, मारो सब काट दो, ठीक है। हम हैं ही ऐसे, ह्यूमन बींग्स हैं ही इतने वॉयलेंट, है ना। तो इसको चेंज कर सकते हैं, तो देखो तुम लोग अगली जनरेशन हो, कुछ चेंज कर सको तो ज़रूर चेंज करो, थोड़ा सा प्यार से रहने की कोशिश करो। मैं भी कोशिश करती हूँ, तुम लोग भी करो कि अपने आसपास की स्पीशीज से थोड़ा सा इज्जत दो उनको, वो भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं, ठीक है। बहुत सारे लोग नहीं देते, कम से कम कुछ लोग तो देना शुरू करें, ठीक है। सो ये एलर्जिक हो सकता है, सही नहीं है ये। तो हमने क्या सोचा यार, ये तो आसान तरीका है, आप क्या करते हैं, ह्यूमन इंसुलिन का जीन काट के, ये ह्यूमन इंसुलिन का जीन काट के इसको ई कोलाई में डाल देते हैं, ई कोलाई में डाल देते हैं, ये ई कोलाई है, और ई कोलाई फिर इंसुलिन बनाता रहेगा और हम उसको निकाल निकाल के उसको बॉटलों में भर के बेच देंगे। प्लान तो बहुत बढ़िया था ये। दिक्कत ये आई कि ह्यूमन इंसुलिन का जो जीन है ना, वो बड़ा लंबा चौड़ा जीन है, ऐसे बहुत लंबा जीन है, ठीक है। उसके तीन पार्ट्स हैं, मतलब पार्ट इसके तो क्या ही पार्ट्स हैं, मान लो ये पूरा जीन है, this is gene of human insulin, इसके पार्ट्स नहीं है, मतलब मैं बता रही हूँ क्या मैं क्या कहना चाह रही हूँ, रुको। इससे एक बहुत लंबा प्रोटीन बनता है, प्रोटीन चेन बनेगी, ऐसे ऐसे प्रोटीन चेन बनेगी जो कि आगे जाके इंसुलिन का काम करेगा। लेकिन इस प्रोटीन चेन के तीन पार्ट्स हैं मेरे बच्चों, देखो इस प्रोटीन चेन का ये आगे वाला पार्ट, इसको ए चेन कहते हैं। ये जो बीच वाला पार्ट है जो वाइट वाला है, मान लो इसको सी चेन कहते हैं, सी चेन कहते हैं। और जो अंत वाला पार्ट है, मान लो इसको ये वाला, इसको बी चेन कहते हैं। तो हमारी बॉडी क्या करती है बेसिकली, पहले तो ऐसे पूरा प्रोटीन बनाती है, फिर उसको क्या है, हमारे पास तो बड़े सारे तरीके हैं, यहाँ से सीजर से काटती है इसको, यहाँ से काटती है, यहाँ से काटती है, दो तीनों चेनों को अलग कर लेती है और फिर ए चेन और बी चेन को ज्वाइन कर लेती है, क्योंकि सी चेन तो चाहिए नहीं होती। ए चेन और बी चेन को ज्वाइन कर लेती है डाइसल्फाइड लिंकेज से।
ऐसे, और ये हमारी फंक्शनल इंसुलिन बन जाती है। होता ये है ह्यूमन बॉडी के अंदर, ये ऐसा ह्यूमन बीइंग के अंदर होता है। अब दिक्कत ये आई, अब देखो तो हमने कहा कि दिक्कत क्या है, ठीक है ना, तो तुम ये जीन उठाओ और तुम बैक्टीरिया के अंदर डाल दो और बैक्टीरिया फिर ऐसे बना लेगा, ऐसे प्रोटीन बना लेगा, फिर बैक्टीरिया भी यहाँ से काट लेगा और बैक्टीरिया इसको ज्वाइन कर लेगा। दिक्कत ये यहाँ आई कि भैया बैक्टीरिया ऐसा सब कुछ नहीं कर पा रहा। बैक्टीरिया क्या करता है, ये तो बना लेता है, इतना तो बना लेता है, लेकिन उसके पास इतनी मशीनरी नहीं है कि वो इसको कट करके इन दोनों को ज्वाइन कर दे और ऐसे बना ले। वो क्यों बनाएगा भैया, उसको कौन सा इंसुलिन चाहिए होता है, तो उसके पास मशीनरी क्यों होगी? तो उसके पास मशीनरी नहीं है। तो बड़े खज्जल हुए लोग, यार अब क्या करें, अब क्या करें। तो 1983 में एली लिली नामक कंपनी ने इसका सोल्यूशन निकाला। 1983 में एली लिली नामक एक कंपनी ने इसका सोल्यूशन निकाला। उसने क्या किया, जीन को ही काट लिया। देखो यहां से यहां तक जो जीन है, जो यहां से यहां तक का जीन है, यहां से यहां तक का जीन है, वो ए को कोड कर रहा है। जो यहां से यहां तक का जीन है वो बी, इसको सी को कोड कर रहा है, और जो यहां से यहां तक का जीन है वो बी को कोड कर रहा है। तो इन्होंने क्या किया, इस जीन को ही काट लिया। काटो कहते हैं बकवास सब, जीन को काटो इसको। और फिर क्या किया, इस पोर्शन को अलग ई कोलाई के सेट में डाल दिया और इस पोर्शन को अलग ई कोलाई के सेट में डाल दिया। समझ में आया क्या हुआ? इसको काट के आगे बताती हूँ, रुको। इस डीएनए को काट के और इस डीएनए को काट के, समझ रहे हो? देखो इधर आओ, ये वाला पार्ट फेंक दिया, ये वाला पार्ट तो चाहिए ही नहीं ना, क्योंकि सी पेप्टाइड हमको चाहिए ही नहीं होती, सी पेप्टाइड फालतू होती है, है ना। तो ये वाला काट के बीच वाला पार्ट फेंक दिया, ये वाला उठाया और ये वाला उठाया, जीन का पार्ट है ना, और इसको अलग ई कोलाई के पॉपुलेशन में डाल दिया, ठीक है, A population of E coli, और इसको अलग में डाल दिया, B population of E coli. तो इसने ए पेप्टाइड बनाया, इससे क्या बना, ए पेप्टाइड बना, हमने निकाल लिया पेप्टाइड, और इससे बना बी पेप्टाइड, हमने वो भी निकाल लिया।
हमने वो भी निकाल लिया, बी पेप्टाइड बना। फिर हमने क्या किया, इनको लैब में लेके गए, इनको लैब में लेके गए और लैब में इनको डाइसल्फाइड से जोड़ दिया। इनको गए लैब में लेके कि बेटा हम जो फंक्शनल इंसुलिन है वो लैब में ही ले जा बना लेंगे, कोई बात नहीं, कोई दिक्कत नहीं है। ए और बी को लेके गए और लैब में डाइसल्फाइड लिंकेज बना दी। इस तरीके से फाइनली ह्यूमुलिन बन पाया और आज भी ऐसे ही बनता है और इसको फिर हम मार्केट कर देते हैं। समझ में आया दिक्कत क्या थी और सोल्यूशन क्या निकला? समझ में आया? जल्दी बोलो। यस। <laughs> ये कौन बच्चे हैं बीच में? <laughs> एक बच्चे हैं जो कि किसी और चैनल का नाम लिख के करते हैं जिंदाबाद जिंदाबाद। तो तुम यहाँ पे आते क्या हो करने? तुम मेरी शक्ल बहुत अच्छी लगती है क्या? कि मैम आप पढ़ाती गंदा हो लेकिन शक्ल अच्छी है तो बस शक्ल देखने आ जाता हूँ मैम, क्या बताऊँ, ऐसा कुछ है क्या? <laughs> चलो आगे चलेंगे। कैसे बच्चे हैं ये बच्चे, कैसे बच्चे हैं, बट मेरा एंटरटेनमेंट बना रहता है। चलो आगे चलेंगे। अब यार तुम सारे अगर सिंसियर हो जाओ तो फिर मज़े नहीं आएंगे ना पढ़ाने में, थोड़ा तो है ना। आओ जीन थेरेपी पे चलेंगे। जीन थेरेपी सुनो, तुम बीमार हुए, तुम डॉक्टर के पास गए, ठीक है, डॉक्टर ने तुमको मेडिसिन दी तो वो मेडिसिनल थेरेपी हो गई। या किसी का बेचारे का एक्सीडेंट हो गया है, कुछ हो गया, हड्डी जुड़ रही है, अब धीरे धीरे हील हो रही है, तो डॉक्टर ने कहा जाओ फिजियोथेरेपी लो, तो उसको एक्सरसाइज से थेरेपी मिल रही है, है ना। बड़े प्रकार की थेरेपी होती है यार, एक्यूपंक्चर की थेरेपी होती है, सुइयां घुसा देते हैं ऐसे ऐसे, ठीक है, एक्यूपंक्चर थेरेपी। वैसे ही अगर किसी बंदे को कोई खराब जीन मिल गया है मम्मी पापा से, एक बच्चे को खराब जीन मिल गया है, मम्मी ने खराब जीन दे दिया, पापा ने खराब जीन दे दिया, तो क्या हुआ? उसे सही जीन काटो और सही जीन उसको दे दो, तो उसको कहेंगे gene therapy. Introduction of healthy gene. Healthy gene मतलब समझ रहे हैं ना, सही gene, unmutated gene in the body. Healthy gene तो मैंने लिख दिया, हेल्दी जीन नहीं लिखना चाहिए था, समझ रहे हो ना, unmutated gene in the body, इसको जीन थेरेपी कहते हैं। समझ में आ गया जीन थेरेपी क्या है भैया? किसी को मेडिसिन चाहिए मेडिसिनल थेरेपी दो, किसी को एक्सरसाइज चाहिए फिजियोथेरेपी दो, किसी को जीन खराब है तो क्या करोगे, जीन थेरेपी दो ना उसको, जीन काट के उसको सही जीन दे दो, ये जीन थेरेपी है।
अब पहली जीन थेरेपी कहाँ दी गई और कैसे दी गई उसके बारे में बात करते हैं। एक 4 साल की बच्ची थी, 4 year old girl, old old girl है, दो बार ओल्ड, रुको। एक 4 साल की बच्ची थी, 1990 की बात है ये, आपको ईयर याद रखना है। इसी ईयर में ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट शुरू हुआ था 1990 में, ठीक है जी। तो 1990 में एक 4 साल की बच्ची थी, उसे एक बीमारी हुई जिसे कहते हैं हम SCID, severe combined immuno deficiency, severe combined immunodeficiency syndrome, ठीक है। तो इसमें क्या होता है बेटा, ये अपनी बॉडी का लिम्फोसाइट सेल है, कौन सा? WBC एक प्रकार का लिम्फोसाइट है। ये एक्चुअली एक नॉर्मल जब लिम्फोसाइट होता है ना, तो ये एक एंजाइम प्रोड्यूस करता है, एडिनोसिन डीएमिनेज, एडिनोसिन डीएमिनेज, इसे ADA भी बोलते हैं, ADA enzyme, ADA। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है बेटा, इस एंजाइम से ना बॉडी की पूरी इम्यूनिटी बनी रहती है, जो इम्यून सिस्टम को जैसे फंक्शन करना है इसकी वजह से फंक्शन करता है। अगर ये एंजाइम नहीं होगा ना तो पूरा इम्यून सिस्टम गिर जाएगा। तो स्किड में यही होता है। सीवियर कंबाइंड इम्यूनोडेफिशिएंसी सिंड्रोम में ADA की डेफिशिएंसी हो जाती है, ADA की डेफिशिएंसी हो जाती है, तो बच्चे की इम्यूनिटी इतनी ज़्यादा कम होती है कि बेटा छोटे छोटे इन्फेक्शन से भी उसकी डेथ हो सकती है। तो जब शुरू में क्या होता था, जो स्किड के बच्चे थे उनको ऐसे रखा जाता था। देखिए ये बच्चा जब से पैदा हुआ है मदर के पास गया ही नहीं है, ये बच्चा इसी इंक्यूबेटर में है जहाँ से इसको खाना दिया जाता है, इसको पानी दिया जाता है, इसके वॉशरूम के लिए यहीं पे, खेल भी बेचारा यहीं पे रहा है, क्योंकि डॉक्टर्स को पता है जैसे ही बाहर निकलेगा इसकी इम्यूनिटी इतनी कम है कि ये मर जाएगा, इन्फेक्शन से मर जाएगा। तो स्किड इतनी खतरनाक डिजीज़ है। तो बेटा डॉक्टर्स ने सोचा कि इसके लिए क्या सोल्यूशन निकालें इस बच्चे के लिए। 2-3 चीज़ें हो सकती हैं, या तो इस बच्चे का बोन मैरो ट्रांसप्लांट कर दूं मैं, बोन मैरो ट्रांसप्लांट कर दूं। देखो तुम लोगों को पता है कि यार जितना WBC बनता है वो बोन मैरो से ही बनता है, तो बोन मैरो का सेल खराब है ना, तभी तो तुम्हारा खराब WBC बन रहा है। तो तुम बोन मैरो चेंज कर दो, किसी का भाई बहन का किसी का बोन मैरो निकाल के इसमें डाल दो बच्चे में, तो बोन मैरो ट्रांसप्लांट ऐसे होता है। देखो बोन में से बोन मैरो निकाला, दूसरे में ट्रांसप्लांट कर दिया। एक तरीका तो ये है। दूसरा तरीका ये है, वेज क्या है बचने के, इससे वेज क्या है, एंजाइम रिप्लेसमेंट थेरेपी कर दो इसको।
मतलब कि एंजाइम की कमी है ना बॉडी में, तभी तो बच्चा बीमार पड़ रहा है, तो उसको इंजेक्शन भर भर के एंजाइम देते रहो। अब दिक्कत ये है कि बेटा ये कंप्लीटली क्यूरेटिव नहीं है, कंप्लीटली इससे हमारी बीमारी का सोल्यूशन नहीं होता, not completely curative, पूरी तरीके से हेल्दी नहीं होता बच्चा ये सब करने के बाद भी, उसके बाद भी उसकी इम्यूनिटी लो ही रहती है, ठीक है। तो अब साइंटिस्ट ने एक तरीका निकाला कि 1990 में उन्होंने कहा कि यार एक और तरीका करते हैं, we have another idea. इन्होंने क्या किया, एक 4 साल की बच्ची थी जो बीमार थी, उन्होंने क्या किया, इस 4 साल की बच्ची का WBC बाहर निकाल लिया, लिम्फोसाइट बाहर निकाल लिया, पेट्री डिश में रखा WBC, और इसमें क्या किया बेटा, रेट्रोवायरस की हेल्प से, तुम्हें पता है रेट्रोवायरस जो होता है, जो ह्यूमंस में अगर कोई आपको जीन ट्रांसफर करना है तो रेट्रोवायरस की हेल्प से आप ट्रांसफर कर सकते हो। रेट्रोवायरस को हम क्या करते हैं, पहले उसके खराब जीन निकाल देते हैं, तो रेट्रोवायरस हमें बीमारी नहीं कॉज कर पाता, लेकिन हमारा जो डिजायर्ड जीन है वो इसमें डाल देता है। तो रेट्रोवायरस की हेल्प से, देखो यहाँ पे रेट्रोवायरस दिखाया हुआ है, ये रेट्रोवायरस की हेल्प से एक हेल्दी ADA का जीन इसमें इंट्रोड्यूस कर दिया। ये ADA का जीन था, हमने वायरस को ADA का जीन दिया और हमने कहा कि जाओ इसमें डाल के आओ, तो ये हेल्दी ADA gene डाल दिया, हेल्दी ADA gene डाल दिया। फिर हमने इसको रेप्लिकेट कर लिया, ये लो बहुत सारे WBC बन गए, बहुत सारे WBC बन गए, और हर एक WBC में ये हेल्दी जीन था, इसी की कॉपीज है ना, तो ये वो WBCs हैं जो बिल्कुल हेल्दी जीन है जिनका। अब ये WBCs में से कुछ WBC इस बच्चे की बॉडी में वापस डाल दिए, कुछ WBCs हमने लिए और इसकी बॉडी में वापस डाल दिए। देखो यही दिखाया हुआ है यहाँ पे, वायरस ने जीन डाल दिया और फिर हमने इसको वापस डाल दिया इसकी बॉडी में। अब ये WBC normal enzyme produce करते थे तो वो बच्चा जिंदा रहता था, उसको कोई बीमारी नहीं होती थी। हालांकि ये WBC immortal नहीं है, ऐसा नहीं है कि हमेशा ये चलते रहेंगे, ये भी मरेंगे। फिर क्या है, हमने लैब में और भी कल्चर करके रखे हैं, और भी कल्चर करके रखे हुए हैं, जब ये खत्म हो जाएंगे, मर जाएंगे, फिर हम और WBC इसके अंदर डाल देंगे इस बच्चे के अंदर। इसे कहते हैं जीन थेरेपी, जहां आप हेल्दी जीन पीरियोडिकली इन्फ्यूज कर रहे हो उस बच्चे के अंदर। I hope I am very clear. बस एक बात आपको शायद समझ में ना आए, आपकी NCERT में लिखा हुआ है कि cDNA virus की हेल्प से इंट्रोड्यूस होता है। बेटा cDNA क्यों लिखा है, देखो रेट्रोवायरस का जेनेटिक मेकअप क्या है? आरएनए। रेट्रोवायरस का जेनेटिक मेकअप आरएनए। तो आप बेसिकली इस हेल्दी जीन को, जो ये हेल्दी जीन है, आप वायरस को डीएनए नहीं देते, आप डीएनए को इसको आरएनए देते हो, इस डीएनए से बने हुए आरएनए देते हो, यहाँ पे आरएनए देते हो। ये रेट्रोवायरस ह्यूमन सेल में जाके इस आरएनए को डीएनए में कन्वर्ट कर देता है अपने आप ही। इस आरएनए को, क्योंकि रेट्रोवायरस है, रेट्रोवायरस का काम ही यही है ना। रेट्रोवायरस क्या करते हैं, रेट्रोवायरस का जेनेटिक मेकअप आरएनए होता है, उनका यही काम होता है, जैसे ही वो किसी पे अटैक करते हैं वो आरएनए को डीएनए में कन्वर्ट करते हैं, और जो डीएनए आरएनए से बने उसे सीडीएनए कहते हैं बेटा। फिर ये जो सीडीएनए है वो न्यूक्लियस में जो जाके बैठ के अपना काम करने लगता है। I hope आपको सीडीएनए वाला कॉन्सेप्ट समझ में आ गया है। कुछ नहीं है, आपने सीधा डीएनए ना डाल के आरएनए डाला है, आरएनए को फिर डीएनए में कन्वर्ट किया है। वायरस तो ऐसे ही करते हैं, आरएनए को डीएनए में कन्वर्ट करते हैं, तो उसको सीडीएनए कहते हैं, कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए जो आरएनए से बने, ठीक है। फिर उसने वहां पे हेल्दी जीन को, हेल्दी एंजाइम को बनाना शुरू कर दिया है। एम आई क्लियर? बोलो, एम आई क्लियर? जल्दी बोलो, जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी से जल्दी से जल्दी से। समझ में आ रहा है? आगे चलो। Very good very good very good. ये हो गई आपकी जीन थेरेपी। अब आ जाओ मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस पे। देखो मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस क्या है, डायग्नोसिस समझते हो तुम क्या है? <clears throat> थोड़ा पानी पी लिया जाए फिर बात करते हैं। देखो मेरे प्यारे बच्चों, कोई बीमारी होती है तो उसको ढूंढना डायग्नोसिस होता है। तो डायग्नोसिस के ट्रेडिशनल मेथड क्या है जो आप ट्रेडिशनली डायग्नोस, आपको कोई बीमारी होती है तो डॉक्टर आपको कैसे चेक करता है? ट्रेडिशनल मेथड क्या है? आपका ब्लड टेस्ट करता है कि लाओ देखें ब्लड में कुछ है कि नहीं। आपका यूरिन टेस्ट करता है, यूरिन टेस्ट भी हो सकता है, एक्सक्रीटा टेस्ट भी हो सकता है, यही सब टेस्ट होते हैं। अब ये टेस्टों की दिक्कत क्या है कि यार ये बहुत ज़्यादा ना स्लो होते हैं। तब तक तुम्हारी बॉडी में बैक्टीरिया बहुत ज़्यादा बढ़ चुका होता है, तब जाके ब्लड टेस्ट में शो होता है। थोड़ा बहुत बैक्टीरिया तो शो ही नहीं होगा, थोड़ा बहुत वायरस तो शो ही नहीं होगा। तो इसकी दिक्कत क्या है, they are slow. Pathogen has already grown in the body.
ट्रेडिशनल मेथड की दिक्कत ये होती है कि यार बहुत सारा पैथोजन ऑलरेडी बढ़ चुका होता है, ठीक है। अब उसको हटाने के लिए हम फास्ट मेथड करेंगे जिससे हम बहुत जल्दी जल्दी पता लगा सके। इतना सा भी वायरस है हमारी बॉडी में तो पता चल जाएगा कि अच्छा वायरस है, इतना सा भी बैक्टीरिया है पता चल जाएगा कि बैक्टीरिया है, ठीक है। उसके लिए आप क्या करेंगे, आप करेंगे मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस, जो कि biotechnology के थ्रू हम करते हैं। मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस ये क्या है, एडवांस्ड मेथड है बीमारियों का पता लगाने के लिए। मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस में तुम क्या क्या बात करोगे, you will talk about PCR, you will talk about ELISA, you will talk about probes and you will talk about autoradiography. बारिश आ रही है दिल्ली में, ऑटोरेडियोग्राफी, ये चार टेक्निक्स की अपन बात करेंगे, ठीक है। पीसीआर तुमको यही समझा देती हूँ मैं, पीसीआर से वो क्या कहना चाहता है। देखो पीसीआर में याद है क्या होता है, पीसीआर में इतना सा भी तुम अगर कोई डीएनए डालते हो, आधे घंटे के अंदर उस डीएनए की 1 बिलियन कॉपीज बन जाती हैं। जिस जिस बच्चों को पीसीआर नहीं पता बेटा ध्यान से सुन लो, पीसीआर क्या होता है। पीसीआर एक ऐसी मशीन होती है, तुम इतना सा भी पीस ऑफ डीएनए डालते हो ना, आधे घंटे के अंदर 1 बिलियन कॉपीज बन जाती हैं उसकी। समझ जाओ कितना सारा डीएनए बन जाता है। तो पीसीआर को तुम मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस में कैसे हेल्प कर सकते हो, सुनो। मान लो ये तुम्हारा ब्लड सैंपल है, ठीक है। ब्लड सैंपल में तुम्हें सस्पेक्टेड है कि कोई बैक्टीरिया आ गया है, पर अभी ब्लड टेस्ट करने से पता नहीं चल रहा, क्योंकि वो बैक्टीरिया में भी इतना कम है कि वो पता नहीं चल रहा। तो तुम क्या करोगे, इसका जो डीएनए है ना ब्लड सैंपल का, वो तुम पीसीआर में डाल दो, पीसीआर में डाल दो। पीसीआर में अगर बैक्टीरियल डीएनए हुआ, मान लो बाई चांस अगर यहाँ पे बैक्टीरिया का डीएनए प्रेजेंट हुआ, ये मान लो बैक्टीरियल डीएनए, अरे क्या है ये, मान लो ये bacterial DNA, suppose by chance अगर तुम्हारे ब्लड में बैक्टीरियल डीएनए हुआ तो आधे घंटे के अंदर इस बैक्टीरियल डीएनए की हजारों करोड़ों कॉपीज बन जाएंगी, हजारों करोड़ों कॉपीज बन जाएंगी पीसीआर की मदद से। अब इसको डिटेक्ट करना आसान है या पहले डिटेक्ट करना आसान था? जब इतना सा बैक्टीरिया था, बैक्टीरिया का डीएनए था, उसको डिटेक्ट करना आसान है कि इसको डिटेक्ट करना आसान है? 1 बिलियन कॉपीज बन गई बैक्टीरियल डीएनए की, इसको डिटेक्ट करना आसान है। This is how you use PCR in detection.
जिन बच्चों के दिमाग में आ रहा है मैम कैसे होता होगा, ह्यूमन डीएनए भी तो रेप्लिकेट कर जाता होगा, बेटा इतना सोचने की जरूरत नहीं है। neet में इस प्रकार से क्वेश्चन नहीं आएगा कि कैसे होता है। क्वेश्चन ये आएगा कि भैया मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस में कौन कौन सी टेक्निक्स यूज होती हैं, PCR is one of them. मान लो एड्स का वायरस है, एड्स का वायरस, अभी तुम एड्स का टेस्ट कर रहे हो लेकिन आ नहीं रहा, लेकिन तुम्हें सस्पेक्टेड है कि यार हो सकता है एड्स का वायरस हो, तो पीसीआर में डालो, अगर एड्स का वायरस हुआ तो मल्टीप्लाई हो जाएगा, बहुत ईजिली तुम डिटेक्ट कर पाओगे उसके बाद। समझ में आ गया पीसीआर, पहला वाला पॉइंट समझ में आया, पहला वाला पॉइंट समझ में आया। अब दूसरा हो एलाइजा, ये भी एड्स के लिए। Next test, enzyme linked immunosorbent assay, full form ये है, ये आपको पता होनी चाहिए, एंजाइम लिंक्ड इम्यूनोसॉर्बेंट एसे। मेरे बच्चों एलाइजा में आप क्या करते हो, देखो ये एड्स का टेस्ट है, HIV infection का टेस्ट है। इसमें क्वेश्चन क्या आ सकता है, इसका बेटा बेसिस क्या है, इसका बेसिस है एंटीबॉडी एंटीजन इंटरेक्शन या एंटीजन एंटीबॉडी इंटरेक्शन। इसका मतलब क्या मैं बता रही हूँ, एंटीबॉडी इंटरेक्शन, ठीक है। अब सुनो इसका मतलब क्या है। मान लो एड्स का वायरस आ गया, ध्यान से सुनो मैं क्या कह रही हूँ, एड्स का वायरस आ गया तुम्हारी बॉडी में, तो उसके ऊपर उसके एंटीजन होंगे, एंटीजन होंगे, और क्योंकि ये फॉरेन एंटीजन है, तुम्हारी बॉडी इसके अगेंस्ट एंटीबॉडीज बनाएगी, एंटीबॉडीज बनाएगी, ठीक है। तो बेटा एलाइजा के थ्रू तुम ये एंटीबॉडी भी डिटेक्ट कर सकते हो और ये एंटीजन भी डिटेक्ट कर सकते हो। एलाइजा की पूरी टेक्निक तुमको नहीं सीखनी, बस मैं तुम्हें थोड़ा सा आइडिया दूंगी एलाइजा में क्या होता है। देखो मान लो ये एलाइजा का टेस्ट हो रहा है, ठीक है। मान लो तुम ये एंटीबॉडी, मान लो तुम ये एंटीबॉडी डिटेक्ट करना चाहते हो, तो तुम क्या करोगे, इसके कॉम्प्लीमेंट्री एंटीजन यहां पे लगा दो, इसके कॉम्प्लीमेंट्री एंटीजन यहां पे लगा दो, एंटीजन यहां पे लगा दो, ठीक है। और ये सैंपल इसके ऊपर डाल दो, ये सैंपल डालते ही ये एंटीबॉडी इसके ऊपर लग जाएगी इस तरीके से, एंटीजन एंटीबॉडी इंटरेक्शन हो गया। ये एंटीजन एंटीबॉडी इंटरेक्शन तुम देख सकते हो, इसका कुछ कलर चेंज होता है तो आप देख सकते हो कि बेटा ये कॉम्प्लीमेंट्री एंटीजन को एंटीबॉडी मिल गई है, तो आपको ये पता चल जाएगा कि आपके ब्लड में ये एंटीबॉडीज घूम रही थी, इसीलिए ये पर्टिकुलर कलर आया है, जो भी यहाँ पे कलर आएगा रिएक्शन का। मैं समझ रही हूँ तुम लोगों को ये इतना क्लियरली नहीं समझ में आएगा क्योंकि बेटा ये फास्ट वन शॉट रिवीजन है, तो मैं बहुत डिटेल में इसको नहीं करा सकती, मेरे पास इतना समय नहीं है, ठीक है। थोड़ा सा बस ये समझने की कोशिश करो क्या क्या पॉइंट्स हैं। एंजाइम लिंक्ड इम्यूनोसॉर्बेंट एसे किसके लिए होता है? HIV infection के लिए होता है। एंटीजन एंटीबॉडी इंटरेक्शन इसमें देखते हैं, आपकी बॉडी जो एंटीबॉडीज बना रही है इस एंटीजन की वजह से, वो एंटीबॉडीज आप एलाइजा से डिटेक्ट कर सकते हो। कैसे? आप इस एंटीबॉडी के कॉम्प्लीमेंट्री एंटीजन लगा दो, यहाँ पे कॉम्प्लीमेंट्री एंटीजन लगाया, अगर ये एंटीबॉडी प्रेजेंट हुई तो ये इसके ऊपर लग जाएगी और ये इसके ऊपर लगते ही कुछ कलर चेंज कर देगी, तो आपको पता चल जाएगा कि एंटीजन एंटीबॉडी इंटरेक्शन हो गया है, तो आपको पता चल जाएगा आपकी बॉडी में ये एंटीबॉडीज थी, इसका मतलब आपकी बॉडी में एड्स का वायरस आया हुआ है। हाय, मुझे ये वाला पता नहीं चला, तुम लोगों को समझ में आया नहीं। मैं ऐसा करूंगी नेक्स्ट टाइम इसको थोड़ा और डिटेल में कर दूंगी, ठीक है। देखो biology इसी तरीके से पढ़ने के लिए आप प्लस ज्वाइन कर सकते हैं। प्लस का नया बैच +1 +2 और ड्रॉपर्स का नया बैच मैं शुरू कर रही हूँ, अभी बता रही हूँ, फिर कहोगे मैम लाइव क्लासेस छूट गई। 1-2 दिन के अंदर बैच शुरू हो रहा है, ये कोड ज़रूर डाल देना जब भी आप एडमिशन लेने आएंगे, RITU रितु, इससे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलता है 10% का, और ये अक्रॉस the categories ये बिल्कुल अवेलेबल है। आप यूपीएससी में भी ये कोड लगा सकते हैं, आप इंजीनियरिंग में भी ये कोड लगा सकते हैं, आप हर जगह ये कोड लगा सकते हैं, आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा, ठीक है। क्रैश कोर्स चल रहा है 2020 के लिए, यदि आप लगाना चाहते हैं तो मोस्ट welcome, आप सब्सक्रिप्शन लीजिए और क्रैश कोर्स लगाना शुरू कर दीजिए। ऑलरेडी आधा क्रैश कोर्स जा चुका है, +2 में पढ़ा चुकी हूँ, तो आप लोग पहले ही बहुत मिस कर चुके हैं, अगर आप डिले और करेंगे तो सही नहीं है। ये मेरा नंबर है, अगर आपको प्लस से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है तो आप इस नंबर पे कॉल करेंगे, आपको मैं रिस्पॉन्ड करूंगी प्लस से रिलेटेड क्वेरीज पे, ठीक है। प्लीज़ इस नंबर को इसलिए यूज़ ना करें कि मैम आपका वो वाला लेक्चर नहीं मिल रहा। प्लीज़, मेरे पास बेटा इतना सारा कॉल आता है, मैं इस प्रकार की कॉल्स हैंडल नहीं कर सकती, समझ रहे हो ना। फिर मुझे आता है गुस्सा, मैम ये वाला लेक्चर नहीं मिल रहा, मैम ये चैप्टर कब पढ़ाएंगी, ऐसे क्वेरीज आप इस नंबर पर नहीं डालेंगे, ठीक है। इसके नोट्स लेने के लिए आप इस टेलीग्राम चैनल पे आ जाइए, @RituLife, Telegram पे ये लिंक डालिए, आपको इसके PDF notes मिल जाएंगे। ये चैप्टर मैं इस वीडियो में पूरा नहीं कंप्लीट कर पाऊंगी बेटा, मेरा गला थोड़ा सा पेन हो रहा है, तो इसके लिए सेकंड वीडियो मैं आज या कल में बना दूंगी, आपका ये पूरा चैप्टर मैं कंप्लीट करा दूंगी। थोड़ा सा पार्ट रह गया इस चैप्टर का, बस ट्रांसजेनिक एनिमल्स रह गया और एथिकल इश्यूज रह गए, वो मैं नेक्स्ट वीडियो में कवर करा दूंगी फॉर श्योर, और आपका ये चैप्टर पूरा कंप्लीट हो जाएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। मेजर पार्ट इस चैप्टर का मैं कवर कर चुकी हूँ, हार्डली 15-20 मिनट का पार्ट है, वो मैं एक और वीडियो बना के कवर कर दूंगी, ठीक है जी। चलो जाऊं बच्चों, बोलिए जाऊं? I am sorry मैं ये पूरा लेक्चर नहीं कवर कर पा रही बेटा, थोड़ा मेरे गले में पेन हो रहा है, ठीक है। सो बस छोटी सी वीडियो बनेगी एक और, मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस तो यहाँ पे ऑलमोस्ट हो ही गया है, ट्रांसजेनिक एनिमल्स की और एथिकल इश्यूज की, ठीक है। चलो ओके बाय। पकौड़े बनाऊँ, बारिश हो रही है, आ जाओ आ जाओ तुम लोग, पकौड़े बना रहे हैं तुम्हारे लिए। <laughs> चलो वीडियो को लाइक ज़रूर करना। Thank you so much, I will see you, bye bye.